जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Unique Gyan में। तो आज हम B.A 3rd semester के हिंदी निबंध भाग के उत्तराफाल्गुनी के आसपास निबंध को अच्छे से समझेंगे और व्याख्या बहुत ही अच्छे से जानेंगे, जिससे हमारा एग्जाम में एक भी प्रश्न न छूटे। यह कुबेर नाथ राय जी द्वारा लिखा गया है। कुबेर नाथ राय का जन्म 26 मार्च 1933 को उत्तर प्रदेश के गाजीपुर जिले के मतसा गांव में हुआ था। सर्वप्रथम हम जीवन परिचय जान लेते हैं कुबेर नाथ राय जी का, उसके पश्चात हम उत्तराफाल्गुनी के आसपास का सारांश अच्छे से समझेंगे, क्योंकि लेखक के बारे में भी प्रश्न सीधे-सीधे एग्जाम में पूछ लेता है। उनके पिता का नाम बैकुंठ नारायण राय तथा माता का नाम लक्ष्मी राय था। पिता का क्या नाम था? बैकुंठ नारायण राय तथा माता का नाम लक्ष्मी राय था। उन्होंने मतमा, मतसाम, मतसाम और क्वींस कॉलेज और वाराणसी, काशी हिंदू विश्वविद्यालय, वाराणसी और कलकत्ता विश्वविद्यालय से शिक्षा प्राप्त की। उन्होंने बहुत अलग-अलग जगहों से शिक्षा प्राप्त की। उन्होंने काशी हिंदू विश्वविद्यालय में भी पढ़ा है, कलकत्ता विश्वविद्यालय से भी शिक्षा प्राप्त की है। उनकी पत्नी का नाम महारानी देवी था और अपने सेवा काल के आरंभ में उन्होंने विक्रम विद्यालय कोलकाता में अध्यापन किया। उसके बाद वे नलबारी असम में अंग्रेजी के प्राध्यापक और सहजानंद महाविद्यालय गाजीपुर में प्राचार्य रहे। उन्होंने भी अन्य लेखकों के लगभग लोग जो हैं वह अध्यापन से ही साहित्य में उनकी रुचि जागृत होती है। और उनका निधन, कुबेर नाथ राय जी का निधन 5 जून उन्नीस सौ छियानवे को उनके पैतृक गांव मतसा में हुआ था। अब हम इनके रचनाओं के बारे में जान लेते हैं, जिससे सीधे-सीधे प्रश्न पूछ लेता है। तो इन्होंने निबंध लिखा है प्रिया नीलकंठी, रस आखेटक, गंधमादन, निषाद बांसुरी, विषाद योग, पर्ण मुकुट, महाकवि की तर्जनी। आप लिख भी सकते हैं साथ ही साथ, जिससे आपको याद हो सके, क्योंकि यह बहुत ही महत्वपूर्ण निबंध है जो कि पूछ सकता है। और कुबेर नाथ राय जी ने सबसे अधिक निबंध की ही रचना की है। उनके निबंध हमने क्या बताए? प्रिया नीलकंठी, रस आखेटक, गंधमादन, निषाद बांसुरी, विषाद योग, पर्ण मुकुट, महाकवि की तर्जनी, पत्र मणिपुतुल के नाम और मन पवन की नौका, किरात नदी में चंद्रमधु दृष्टि, अभिसार, त्रेता का बृहत साम, कामधेनु, मराल, आगम की नाव, वाणी की क्षीर सागर और रामायण महातीर्थम उत्तर कुरु। ये सब उनकी बहुत ही चर्चित निबंध हैं। काव्य उनकी एक है कथामणि तथा ये सब उनकी कृतियां थी जो कि पेपर में पूछ लेता है। अब हम लोग कुबेरनाथ राय जी की जीवन परिचय के महत्वपूर्ण बिंदुओं को देख चुके हैं। अब हम उत्तराफाल्गुनी के आसपास निबंध का सारांश देखेंगे। कुबेरनाथ राय को ललित निबंध परंपरा का एक सशक्त निबंधकार के रूप में ख्याति प्राप्त है, क्योंकि वह बहुत ही अधिक निबंध लिखते थे। और इस निबंध में कुबेरनाथ राय के द्वारा मनुष्यों की आयु को ऋतुओं और नक्षत्रों के समान ही बताकर दैहिक यौवन के क्षीण होने पर भी मानसिक यौवन को निरंतर चिरंजीवी बनाए रखने की संभावनाओं पर विचार किया गया है। और इस निबंध में सृजन के लिए पुरातन तथा नूतन दोनों विचारधाराओं को साथ लेकर चलने पर बल दिया गया है। ये जो निबंध है इसमें सृजन तथा पुरातन नूतन तीनों जो हैं विचारधाराओं को साथ लेकर चलने पर बल दिया गया है। तथा कुबेरनाथ राय जी ने उत्तराफाल्गुनी शब्द का प्रयोग नक्षत्र के लिए नहीं बल्कि मनुष्य की अवस्था विशेष के संदर्भ में किया है। 40 से 50 वर्ष की आयु को उत्तराफाल्गुनी कहा गया है। लेखक तीसोत्तरी की अवस्था की तुलना कसौटी की रगड़ से तैयार तलवार की धार से की है। अर्थात जो तीसोत्तरी की अवस्था है उसकी तुलना कसौटी की रगड़ से तैयार तलवार की धार से की है उन्होंने, और 40 से 50 वर्ष की आयु को उत्तराफाल्गुनी कहा है। लेखक को उन लोगों पर बहुत क्रोध आता है जो ब्रह्मा को वृद्धि कहते हैं या समझते हैं। लेखक जवानी को चमाचम धारदार पत्थर कहते हैं और वह कहते हैं कि युवाओं के हर अंग में जलता हुआ फास्फोरस है, जो कुछ भी कार्य करने में सक्षम है वह शक्ति का प्रतीक है। वह कहता है कि जीवन का तीसवां साल संघर्षों से भरा होता है, उसे इस समय पारिवारिक जिम्मेदारियों को पूरा करने के लिए संघर्ष करना पड़ता है तथा भविष्य के लिए भी सोचना पड़ता है। उन्होंने तीस साल की उम्र को साल को जो है वह संघर्ष से भरा हुआ बताया है। अर्थात जीवन का तीसवां वर्ष सर्प के फन के समान खड़ा होकर कुछ प्रश्न करता है जिसका उचित उत्तर ढूंढना ही पड़ता है। तीस वर्ष की आयु में गौतम बुद्ध सत्य की खोज पे घर छोड़कर चले गए थे। यीशु क्राइस्ट ने तीस वर्ष की आयु में अपना पहला उपदेश सरमन ऑन माउंटेन में दिया था। देखिए, तीस वर्ष की उम्र में गौतम बुद्ध सत्य की खोज के लिए घर छोड़कर चले गए थे। साथ ही साथ यूसी क्राइस्ट ने इन्होंने उदाहरण दिया है कि इन लोगों ने तीस वर्ष की उम्र में ही एक नई पहल की शुरुआत की थी। तैंतीस वर्ष की आयु में उन्हें सूली पर चढ़ा दिया गया था। किसे? यीशु क्राइस्ट को। वाल्मीकि रामायण के अनुसार सत्ताईस से तीस वर्ष में वनवास के लिए चले गए थे। कौन? राम।
और साथ ही साथ समय सीता की आयु 18 की थी। उस समय सीता जी की आयु 18 वर्ष की थी। वनवास के तेरहवें वर्ष में अर्थात सीता का तीसवां पार करते करते सीता हरण की घटना घटित हुई थी। अतः तीसवां वर्ष सदैव वरण के महामुहूर्त के रूप में आता है और संपूर्ण दशक उस रावण, उस वरण और तेज के दोहे से अविष्ट रहता है। हम तीसोत्तर दशक जीवन का घनघोर कुरुक्षेत्र है। तीसोत्तर दशक जो है वह जीवन का घनघोर कुरुक्षेत्र है। यह काम गदर पच्चीसी के विपरीत राम धुरधार काल है, जिस पर चढ़कर पुरुष तथा नारी अपने को अस्वीकृत करते हैं, अपने मर्म और धर्म के प्रति अपने सत्य करते हैं तथा अपनी अस्तित्वगत महिमा उद्धारित करते हैं, अथवा कम से कम ऐसा करने का अवर तो अवश्य करते हैं, अपने जीवन को सुधारने का प्रयत्न अवश्य करते हैं। चालीस लगने के बाद पैंतालीस तक यथास्थिति की उत्तराफाल्गुनी चलती है, पर इसमें ही जीवन की प्रतिकूल और अनुकूल उर्मियां परस्पर के संतुलन को खोना प्रारंभ करती हैं। कब? चालीस से बाद पैंतालीस लगने पर, और प्राण शक्ति अवरोहण की ओर उन्मुख हो जाती है। उसके बाद अनुकूल उर्मियां स्पष्टता थक कर होने लगती हैं और प्रतिकूल उर्मियां जो हैं वह प्रबल होकर देह की गांठ गांठ में बैठ रिपुओं से मेल कर बैठती हैं। मन हारने लगता है, सृष्टि अनाकर्षक और रति प्रतिकूल लगने लगती है, बुद्धि का तेज घट जाता है और स्वीकार पंथी होने लगता है एवं आत्मा की दाहक तेजोमयी शक्ति पर विकार का धूम्र छाने लगती है। मैं तो यहाँ पर पैंतालीसवें वर्ष की बात कर रहा हूँ, परंतु मुझे याद आती है कि दोस्तोयेव्स्की जिसने चालीस के बाद ही जीवन को धिक्कार दे दिया था। मैं चालीस वर्ष जी चुका, चालीस वर्ष ही तो असली जीवन काल है। तुम जानते हो कि चालीसवां माने चरम बुढ़ापा। दरअसल चालीस से ज़्यादा असभ्यता, अश्लीलता और अनैतिकता है। चालीस वर्ष से उनका मानना था कि अगर चालीस वर्ष से अधिक हम जीते हैं तो यह अश्लीलता, अनैतिकता और असभ्यता है। भला चालीस से आगे कौन जीता है? मूर्ख लोग और व्यर्थ लोग। दोस्तों, वयस्की की उस शक्ति उक्ति यदि शाब्दिक अर्थ होगा कि चालीस वर्ष के बाद जीवन के सहज लक्षणों का परिवर्तन, परिवर्धन, सृजन का आत्मिक और मानसिक स्तरों पर ह्रास होने लगता है। पर मैं साढ़ तब साढ़ तब पाण की उक्ति गंगा की कछार का निवासी हूँ, इसी से इस अवधि को पाँच वर्ष और आगे बढ़ाकर देखता हूँ।
वो जो वस्की थे वह 40 वर्ष मानते थे और यह जो लेखक हैं वह 45 वर्ष मानते हैं। यद्यपि दोस्तों वस्की की मूल थीसिस मुझे सही लगती है कि शक्ति क्षय की प्रक्रिया 40 के बाद ही प्रारंभ हो जाती है, यद्यपि यह अस्पष्ट अस्पष्ट रहती है। इस प्रकार लेखक ययाति की तरह उधार का यौवन प्राप्त करने का जिक्र करता है, लेकिन बदले में अपना आत्मसम्मान व स्वाभिमान देना स्वीकार नहीं करता है। समाज और शासन के शब्दों के व्यूह के पीछे यह कपट पाला जाता है। अर्थात यह जो निबंध था इसमें कुबेरनाथ राय जी ने मनुष्यों की आयु को ऋतुओं और नक्षत्रों के समान ही बताकर विस्तार से व्याख्या की है। यह था हमारा उत्तराफाल्गुनी के आसपास निबंध, जो कि कुबेरनाथ राय जी द्वारा रचित है, जिसको हमने अच्छे से समझा और जाना। अगर इसमें से एक भी प्रश्न आता है तो आपका विश्वास करिए कि नहीं छूटेगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर करिए और चैनल सब्सक्राइब करिए, जिससे आप अगले वीडियो प्राप्त कर सके। धन्यवाद, मिलते हैं अगली वीडियो में।